हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Bharat और चीन के बीच सीमा विवाद को लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। भारत के विदेश सचिव विक्रम मिस्री जी ने यह कहा है कि पूर्वी लद्दाख वाले क्षेत्र में लगभग चार साल के बाद दोनों देश अब सहमति पर आ चुके हैं और अब कोशिश होगी कि इस पार्टिकुलर इलाके में शांति बहाल की जा सके। क्या कुछ बातें की गई हैं, क्या कुछ अन्य पक्ष इससे जुड़े हुए हैं, आज की इस विशेष चर्चा में हम लोग जानेंगे, समझेंगे। सामने मैंने वो न्यूज़ मेंशन की हुई है जिसके माध्यम से फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री जी ने ये बातें कही हैं। आगे हम लोग इस पर विस्तार से बातचीत करने से पहले थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेशन के बारे में भी बातचीत कर लें। यह इन्फॉर्मेशन P2I बैच को लेकर के है। यदि आप P2I बैच 2026 का हिस्सा बनना चाहते हैं और यदि आप 2026 को टारगेटेड वे में लेते हुए तैयारी कर रहे हैं सिविल सेवा परीक्षा की, तो आपका स्वागत है इस खास बैच में। आज ही सुबह आठ बजे से इसकी शुरुआत हो चुकी है। यदि आप जीएस के पेपर को बहुत अधिक टफ तरीके से समझ रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि जीएस पेपर में शायद आपको दिक्कत महसूस हो सकती है, तो फिर आपके लिए यह बैच बहुत ही बेहतर है और इसके ज़रिए आप अपनी तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं, प्लान्ड वे में कर सकते हैं। यदि आप इस कोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं तो फिर DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल कीजिए। इसके ज़रिए right now mega festival sale का लाभ उठाते हुए अभी केवल छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके ज़रिए जो इस कोर्स से जुड़ी हुई तमाम जो सुविधाएं हैं उसका लाभ उठा सकते हैं। जैसे कि आपको इसके माध्यम से एक हज़ार प्लस आवर्स की लाइव ऑनलाइन कक्षाएं मिल रही हैं। इसके अलावा आपको इसके माध्यम से मेंटरशिप की सुविधा, आपको पीटी के स्तर पर सीसेट की तैयारी, मेंस के स्तर पर निबंध की तैयारी और जीएस के सभी चारों पाठ्यक्रम, चारों जो प्रश्न पत्र हैं उसके सभी विषयों के पाठ्यक्रम की तैयारी बहुत ही प्लान्ड वे में करवाई जाएगी। तो यह जो कोर्स है आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। तो यदि आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी एडमिशन लीजिए, क्योंकि बैच की शुरुआत हो चुकी है। सामने मैंने जिस व्यक्ति की तस्वीर लगाई है ये और कोई नहीं, भारत के वर्तमान विदेश सचिव श्री विक्रम मिस्री जी हैं और इन्होंने ही भारत और चीन के बीच में जो हालिया सहमति बनी है पूर्वी लद्दाख वाले इलाके को लेकर के, इन्होंने ही इस बात पर अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातें हैं वो कही हैं। यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जब हम एलएसी यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की बात करते हैं तो ये भारत और चीन के बीच में एक विवादित रेखा मानी जाती है। हालांकि भारत ने कभी भी इस विवादित रेखा को लेकर के अपने स्तर पर मान्यता नहीं दी है। जिस तरीके से भारत और पाकिस्तान के बीच में लाइन ऑफ कंट्रोल एलओसी को लेकर के एक जो मानचित्र पर डिमार्केशन है वो किया गया है, भारत ने एलएसी को लेकर के एज सच स्पष्ट तौर पर अपनी सहमति नहीं दी है। केवल चीन के कारण, चीन के जो एक जिद है, चीन का जो एक बहुत ही लंबे समय से चल रहा विवाद है इस पूरे इलाके को लेकर के, वो भारत के लिए चिंता का कारण बन जाता है। और इसी परिप्रेक्ष्य में यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो ये एलएसी है इसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, पश्चिमी सेक्टर, मध्य सेक्टर और पूर्वी सेक्टर। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो मध्य वाला इलाका है जो कि उत्तराखंड से जुड़ा हुआ है या फिर कुछ कुछ हिस्सा हिमाचल प्रदेश से भी जुड़ता हुआ दिखता है, तो यहाँ पर ऐसा कोई खास विवाद नहीं रहा है। लेकिन जो ladakh वाला हिस्सा है या फिर जो अरुणाचल प्रदेश वाला हिस्सा है, इसको लेकर के चीन हमेशा कुछ ना कुछ करता रहता है। 2020 में जहां एक तरफ कोविड 19 का दौर चल रहा था, उस समय चीन की सेना ने सीमा पार करते हुए यानी कि एलएसी को क्रॉस करते हुए और भारत की सेना के साथ में झड़प कर ली थी। और इसी के कारण वह जो गलवान घाटी वाला इलाका था वो उस समय बहुत अधिक तनावपूर्ण हो गया था और खूब सारी जो आलोचनाएं हैं चीन की एट that time की गई थी। तो यहाँ पर इसी परिप्रेक्ष्य में जो कुछ नए नए गतिविधियां हैं, नई नई जो स्थितियां हैं वो हमें देखने को मिल रही हैं। और इसी के बिहाफ में यहाँ पर जो एक नई खबर आई है वो ये कही कह रही है कि जो देपसांग और देमचोक वाला इलाका है पूर्वी ladakh वाले क्षेत्र में, अब यहाँ पर हम लोग पेट्रोलिंग अरेंजमेंट करेंगे। पेट्रोलिंग अरेंजमेंट कहने का मतलब कि ये जो पार्टिकुलर हिस्सा है अब आप अपने हिसाब से पेट्रोलिंग कीजिएगा, निगरानी कीजिएगा और हम अपने हिसाब से निगरानी करेंगे। हम दोनों एक दूसरे के सीमा का अतिक्रमण नहीं करेंगे और जो यथास्थिति है उसे हम बनाए रखने पर बल देंगे। ठीक है जी, इसको आप ऐसे समझिए। और इसी के परिप्रेक्ष्य में अब ये भी कहा जा रहा है कि अब हम डिसएंगेजमेंट को भी फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। ध्यान रखिएगा कि जो डिसएंगेजमेंट है, डिसएंगेजमेंट और डी एस्केलेशन दो बहुत ही महत्वपूर्ण टर्म्स माने जाते हैं। इसको मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करूं तो आप इसको ऐसे समझिएगा कि दो गुट हैं, मान लो कि किसी मोहल्ले में दो गुट हैं, है ना, और इन दो गुटों के बीच में एक खास नुक्कड़ है। इस नुक्कड़ पर दोनों ने अपने अपने जो दल बल के लोग हैं उनको तैनात किया हुआ है और दोनों के बीच में कभी-कभी झगड़ा भी हुआ है। ठीक है जी, तो झगड़े को शांत करने के लिए, समाप्त करने के लिए दोनों गुटों के द्वारा क्या किया गया, सहमति की गई, बातचीत की गई। और एक बार में ही बातचीत नहीं हुई है बल्कि कई बार बातचीत हुई है। कई सारे अलग-अलग जो नुक्कड़ हैं इस आसपास वाले मोहल्ले के आसपास वाले क्षेत्र में, इन नुक्कड़ों पर तो कुछ शांति बनाई भी गई है और एक खास जो नुक्कड़ वाला इलाका है यहाँ पर अब शांति बनाने की कवायद की जा रही है। और इसी परिप्रेक्ष्य में अब इन्होंने क्या कहा, क्या कहा है कि देखिए अब हम यहाँ पर शांति तो बनाएंगे ही, हम एक दूसरे के क्षेत्र में दखलंदाजी नहीं करेंगे, अतिक्रमण नहीं करेंगे और हम इसके बाद धीरे-धीरे अपने गुट के लोगों को क्या करेंगे, पीछे करने की ओर भी कोशिश करेंगे, यानी कि जो हमारी सेना है वो अब धीरे-धीरे पीछे भी होगी। तो यहाँ पर इन दो गुटों को आप कुछ वैसे समझ लीजिए, भारत और चीन के परिप्रेक्ष्य में। तो भारत और चीन भी अब क्या करेंगे, धीरे-धीरे अपनी जो सेना के जवान हैं उसको थोड़ा वहां से पीछे करेंगे। जिस पॉइंट ऑफ फ्रिक्शन को लेकर के तनाव चल रहा था उससे वे अपनी सेना, वे अपनी सेना पीछे करेंगे। ध्यान रखिएगा, मैं बात कर रहा हूं पॉइंट ऑफ फ्रिक्शन की, और ये पॉइंट ऑफ फ्रिक्शन कई अलग-अलग पॉइंट्स पर देखा गया है। हम लोग यहां पर मैप के माध्यम से भी उसको समझेंगे। तो इसी को कहा जा रहा है सेना को पीछे कर, करना या पीछे करने पर सहमति, करने पर सहमति। और यदि हम डी एस्केलेशन की बात करें तो जो सैन्य साजो सामान है, सैन्य साजो सामान को भी पीछे करना, है ना। अब इसी को कुछ ऐसे फिर से समझ लो कि भाई पहले तो सेना के जो लोग हैं उनको हम हटा रहे थे, लेकिन केवल सेना जो गुट के लोग हैं वो ही केवल नहीं थे, बल्कि उन्होंने तो पूरा एकदम बजाबता एकदम हथियार वगैरह, पूरा हथियार का एक जखीरा ही वहां पर तैनात कर दिया था, है ना। तो यदि हम हथियारों का जखीरा भी पीछे कर लें तो वो क्या कहलाएगा, डी एस्केलेशन कहलाएगा। हथियारों का जखीरा मान लीजिए कि दोनों तरफ से, भारत की तरफ से भी चीन की तरफ से भी टैंक वहां पर तैनात किए गए हैं, है ना। यहाँ पर या फिर कहें कि मिसाइल प्रक्षेपण से संबंधित पूरा एकदम जो तैनाती है वहां पर कर दी गई, व्यवस्था पूरी कर दी गई है कि कल को कुछ यदि होता है तो हम भी आगे बढ़ करके अब जो आ, हम भी आगे बढ़ करके जवाब दे सकते हैं। तो यहां पर इसी चीज को ध्यान में रखा गया है। तो डिसएंगेजमेंट के बाद जो अगला हिस्सा होता है, अगला जो स्टेप होता है वो डिस डी एस्केलेशन का होता है। और वर्तमान में राइट नाउ जो स्थिति देखी जा रही है वो इसके संदर्भ में, यानी कि सेना को पीछे करने पर सहमति के संदर्भ में अब आगे कार्रवाई की जा सकती है। यहां पर मैंने उस पार्टिकुलर लोकेशन को मेंशन किया है जहां पर इस तरीके से अब गतिविधियां आगे देखी जाएंगी। यह है वो इलाका देमचोक का, और ये जो आप पार्टिकुलर इलाका देख रहे हैं दोस्तों, ये है देपसांग का इलाका। इन्हीं पार्टिकुलर क्षेत्र में अब दोनों देशों के द्वारा जो पेट्रोलिंग अरेंजमेंट है इसको अब स्वीकृति मिल गई है। Point to be noted my friends कि अभी कुछ ही दिन में ब्रिक्स का सम्मेलन आयोजित होने वाला है, है ना। ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका और भी कई देश अब इसमें शामिल हो रहे हैं और अन्य कई सारे देश इसमें शामिल होने को लेकर के उत्सुकता भी जाहिर कर रहे हैं। रूस के कजान में यह सम्मेलन आयोजित किया जाने वाला है। पॉइंट टू बी नोटेड, बहुत ध्यान से समझिएगा कि ये जो स्थिति है, ये जो सहमति है, उस समय सामने आ रही है जबकि ब्रिक्स के देशों की बैठक आयोजित होने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी खुद वहां जाने वाले हैं। और आपको मैं बता दूं कि इस ब्रिक्स में कौन है, रूस भी है और चीन भी है। और भारत और चीन के बीच में जो टकराहट है इन मुद्दों पर पूर्वी ladakh वाले क्षेत्र को लेकर के, वो जगजाहिर है। और इसी बीच में जब ये स्टेप उठाया गया है तो ये उस ब्रिक्स में जो बातचीत होगी उसके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश के तौर पर देखा जा सकता है। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात कि क्या यहाँ पर स्ट्रेटजी काम कर रही है, है ना? तो ये चीजें यहाँ समझने की जरूरत है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊं कि ऐसा नहीं है कि पहली बार इस तरीके से कुछ स्टेप उठाया गया है। इनफैक्ट साल 2022 में भी जब दोनों देशों के बीच में यह सहमति बनी थी कि जो ये पार्टिकुलर इलाका है, देखिएगा ये जो पार्टिकुलर इलाका है हॉट स्प्रिंग और डोगरा वाले क्षेत्र में, इस पार्टिकुलर इलाके में से भी जो सैन्य टुकड़ी है उसको पीछे करने को लेकर के सहमति बनी थी। और उस समय भी जो गतिविधियां सामने आ रही थी उसमें ये संभावना देखी जा रही थी कि चूंकि एससीओ यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक होने वाली थी, इसके कारण यहां पर ये जो स्टेप है 2022 में उठाया गया था, है ना। तो यानी कि कोई क्षेत्रीय मंच के स्तर पर बैठक होने वाली है और उस बैठक के मद्देनजर ये स्टेप उठाया गया। कुछ इसी तरीके से अभी चूंकि ब्रिक्स की बैठक आयोजित होने वाली है और इसको लेकर के ये स्टेप उठाया गया है। लेकिन खैर जो भी फैक्टर रहे हों, जो भी कारण रहे हों, ये जो स्टेप्स उठाए गए हैं ये अपने आप में बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेंशन भी किया हुआ है कि जो ब्रिक्स की बैठक आयोजित होने वाली है कजान में, ये कजान कहाँ है? रूस में है। और इसकी जो थीम रखी गई है वो है strengthening multilateralism for just global development and security. बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा, strengthening multilateralism for just global development and security, यानी कि वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को और अधिक मजबूत करना। और इसके मद्देनजर भारत और चीन एक बहुत ही महत्वपूर्ण देश के तौर पर देख, दिखे जा सकते हैं। तो यहाँ इस बात को जरूर समझने और ध्यान में रखने की आवश्यकता है। लेकिन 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 मैं यहाँ पर फिर से आपको यह कहना चाहूंगा कि बेशक चीन और भारत के बीच में इन तमाम विवादों के बाद अब धीरे-धीरे सहमति जताई जा रही है। अब भले ही डिसएंगेजमेंट, डी एस्केलेशन जैसी जो गतिविधियां हैं इसको अब सक्रियता के साथ अपनाया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद चीन को लेकर के भारत को हमेशा चौकन्ना रहने की आवश्यकता है। चीन के बारे में दोस्तों कई सारी खबरें लगातार आते रही हैं कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास में उसने कई सारे गांव बसाए हैं और इन गांवों को बसाने के पीछे की उसकी जो नीति है वो कहीं ना कहीं भारत के अगेंस्ट में अपनी स्थिति को और मजबूत करना है। इसके अलावा केवल उसने गांव ही नहीं बसाए हैं, बल्कि उसने इस पार्टिकुलर क्षेत्र में कई सारे ऐसे तैनातियां की हैं, हथियारों की और टैंकों की तैनातियां की हैं जो भारत के लिए खतरे की घंटी के तौर पर देखा जा सकता है। तो यहाँ इस पक्ष को भी ध्यान में रखने की आवश्यकता है, चीन को हल्के में नहीं लेना चाहिए, है ना। बेशक ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन भारत को यहाँ पर जरूर सक्रियता से इस पूरे पार्टिकुलर इलाके की निगरानी हमेशा सावधानी से करनी चाहिए, ठीक है ना, हमेशा इसका ध्यान रखने की आवश्यकता है। चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि भारत और चीन के बीच में जो एक विवाद की स्थिति थी, उस विवाद को अब एक सीमा तक सुलझाया जा चुका है। अब आगे आने वाली जो स्थितियां रहेंगी उसके हिसाब से फिर से हम लोग किसी और टॉपिक के माध्यम से बातचीत करेंगे। यहाँ पर फिर से मैं आपको बता दूं कि यदि आप P2I 2026 बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आप मेगा फेस्टिवल सेल का लाभ उठाते हुए DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करके छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस बैच से जुड़ सकते हैं और अपनी जीएस की तैयारी को और बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि यदि आप आ, किताबों को खरीदना चाहते हैं जो कि सिविल सेवा परीक्षा से जुड़ी हुई हैं, जो आपकी तैयारी को और बेहतर कर सकती हैं, तो आप सिलेक्शन बॉक्स के माध्यम से जो हमारे माध्यम से आपको किताबें मिल सकती हैं वो आप खरीद सकते हैं। इसके लिए भी आप DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल कीजिए और इसके ज़रिए आप इस परीक्षा से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण पाठ्य सामग्री है उसका लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी की किताब यदि आप बेसिक तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करके इन पुस्तकों को खरीद सकते हैं। और साथ ही यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा मेल आईडी है, इस मेल आईडी पर आप अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। इसके अलावा ये आप मेरा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर मैं हमेशा कुछ ना कुछ नई जानकारियाँ देता रहता हूँ, इससे आपको लाभ मिलेगा। मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ, अपना ख्याल रखिए, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।